नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Yah kaise 2 यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, राज्य सरकार के द्वारा bihar scholarship 2021 योजना की शुरुआत की गई है। योजना के अंतर्गत राज्य के पिछड़े वर्ग के छात्र छात्राओं के लिए स्कॉलरशिप प्रदान की जाएगी। दोस्तों, ये जो स्कॉलरशिप है वो ओबीसी, एससी और एसटी कास्ट से जो बिलोंग करते हैं उन्हीं लोगों को प्रदान की जाती है। राज्य में बहुत से ऐसे छात्र हैं जिनके परिवार की आर्थिक स्थिति सही नहीं है, जिस कारण वह अपने पढ़ाई को पूर्ण नहीं कर पाते हैं। ऐसे छात्रों के लिए सरकार के द्वारा योजना को शुरू किया गया है। पढ़ाई को पूर्ण करने के लिए सरकार के द्वारा छात्रों की मदद की जाएगी और उन्हें वित्तीय धनराशि combined counselling board of India scholarship के माध्यम से प्रदान की जाएगी। दोस्तों, bihar scholarship 2021 OBC SC ST से संबंधित सभी महत्वपूर्ण जानकारी आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को देने वाला हूं और यह भी बताऊंगा कि कैसे आप इस योजना के अंतर्गत ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर वीडियो काफ़ी मज़ेदार है, नॉलेजफुल होने वाला है। तो उससे पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को एक लाइक नहीं किया, लाइक कर दें। चैनल पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें, क्योंकि ऐसी ही वीडियोस आपके ज़रूरत के लिए हम हमेशा लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, योजना के माध्यम से राज्य के उन छात्राओं का बिहार स्कॉलरशिप स्कीम का लाभ दिया जाएगा जो पढ़ाई में अव्वल है, लेकिन जिनकी पारिवारिक स्थिति आर्थिक रूप से बहुत कमज़ोर है। इस योजना के तहत केवल राज्य के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़े वर्ग के छात्र छात्राओं को ही शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ने के अवसर प्राप्त होंगे और उन्हें राज्य सरकार द्वारा छात्रवृत्ति के रूप में आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। योजना के तहत अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के छात्राओं को आर्थिक सहायता के रूप में 70% की मदद की जाएगी। यानी कि आपको जितने भी पैसे दिए जाएंगे वो वीडियो में मैं आप लोगों को आगे की तरफ क्लियर कर दूंगा, तो आपके यहाँ पर अभी घबराने कोई बात नहीं है। तो दोस्तों, बिहार स्कॉलरशिप स्कीम 2021 का लाभ प्राप्त करने के लिए राज्य के छात्रों को योजना के लिए आवेदन करना होता है, जिसका यहाँ पर क्या प्रोसेस है आगे मैं वीडियो में आप लोगों को समझा दूंगा। दोस्तों, यहाँ पर वीडियो में सबसे पहले आगे की तरफ बढ़ते हुए हम जान लेते हैं कि अगर आप इस योजना के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो जिसके लिए यहाँ पर रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट क्या होते हैं। तो जिसके लिए आपको यहाँ पर एक आधार कार्ड, आवेदक का स्थायी निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, परिवार का वार्षिक आय प्रमाण पत्र, शैक्षणिक योग्यता का प्रमाण पत्र, कॉलेज में एडमिशन लेने से संबंधित फीस की रसीद, जन्म प्रमाण पत्र, माता पिता का एफिडेविट, लाभार्थी की पासपोर्ट साइज एक फ़ोटो। अगर आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल हैं तो ऐसे में यहाँ पर आप इस योजना के अंतर्गत ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों, यहाँ पर अब वीडियो में आगे की तरफ बढ़ते हुए बात कर लेते हैं कि इस योजना के अंतर्गत अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो इसके लिए क्या-क्या पात्रताएं होती हैं। दोस्तों, बिहार स्कॉलरशिप स्कीम 2021 के लिए पात्र वही छात्र होंगे जिन्होंने ट्वेल्थ में 80 परसेंट अंक हासिल किए होंगे। टेंथ पास के बाद आवेदक इस योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं। बिहार स्कॉलरशिप योजना का लाभ लेने के लिए लाभार्थी के परिवार की वार्षिक आय एक लाख रुपए से कम होनी चाहिए। आवेदक बिहार राज्य का स्थायी निवासी होना चाहिए। परिवार के व्यक्ति ही इस योजना का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। योजना के अंतर्गत आवेदक के बैंक अकाउंट होना अनिवार्य है जो आधार कार्ड से लिंक हो। दोस्तों, बिहार छात्रवृत्ति योजना 2021 का लाभ प्राप्त करने के लिए आवेदक को विश्वविद्यालय में दाखिला लेना होगा, उसके पश्चात ही उसे योजना का लाभ दिया जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर अब वीडियो में आगे की तरफ बढ़ते हुए बात करते हैं कि अगर आप इस योजना के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पर कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक देखने के लिए मिल जाएगा। सिंपली आप लोगों को लिंक पे टैप कर देना है। एंड जैसे ही दोस्तों आप लिंक पे टैप करेंगे, आप यहाँ पर देखिए ऑनलाइन यहाँ पर देखिए वेबसाइट पर डायरेक्ट पहुँच जाएंगे। कंबाइंड काउंसलिंग बोर्ड यहाँ पर बिहार जो कि स्कॉलरशिप आपको देती है। अब यहाँ पर आने के बाद आपको ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करना है, तो जिसके लिए यहाँ पर आपको राइट साइड में थ्री डॉट का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। सिंपली आप लोगों को थ्री डॉट वाले ऑप्शन पर टैप करना है एंड यहाँ पर अप्लाई नाउ का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। तो सिंपली आप लोगों को अप्लाई नाउ वाले ऑप्शन पर टैप कर देना है। जिसके बाद दोस्तों आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहां पर देखिए दिखाई देगा कैंडिडेट बेसिक डिटेल। तो आप लोगों को यहां पर देखिए अपने बेसिक डिटेल को प्रोवाइड करना है, जिसमें कि आपको अपने नेम को एंटर करना है, फादर के नेम को एंटर करना है। आपको यहाँ पर देखिए एक बात ध्यान देना है, जो स्टार बने हुए होंगे उनको आपको ज़रूर फिलअप करना है। तो यहाँ पर देखिए ध्यान देना यही होगा। एंड यहाँ पर अपना सेक्स सिलेक्ट करना है, मेल है कि फीमेल है। उसके बाद यहाँ पर कैटेगरी सिलेक्ट करना है, S C S T O B C general. देखिए यहाँ पर जनरलों वालों को भी लिया जा रहा है, माइनॉरिटी वालों को भी, तो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं जो करना चाहें। और उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ डेट ऑफ बर्थ आपको प्रोवाइड करना होगा, जिसमें कि डे मंथ एंड ईयर कुछ इस तरीके से डालना होगा। एंड यहाँ पर करंट क्वालिफिकेशन आपको देना होगा, सिलेक्ट प्रोग्राम करना होगा कि आप यहाँ पर करंट क्वालिफिकेशन आपने क्या किया है, ट्वेल्थ किया है, B A B com B S C किया है, ट्वेल्थ साइंस किया है कि टेंथ मैट्रिक किया है, आपको वो सिलेक्ट करना है। एंड यहाँ पर स्टेटस सिलेक्ट करना है, पास है कि अपेयरिंग है। एंड उसके बाद यहाँ पर ईयर सिलेक्ट कर लेना है। इतना सिलेक्ट कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे की तरफ आपको अपने मोबाइल नंबर को प्रोवाइड करना है, उसके बाद अपने व्हाट्सएप नंबर को प्रोवाइड करना है। एंड उसके बाद अपने पेरेंट्स के व्हाट्सएप नंबर को आपको प्रोवाइड करना है, इस बात का आपको ध्यान देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर स्टेट को इंटर करना है, डिस्ट्रिक्ट, सिटी एंड यहाँ पर उसके बाद पिन कोड को आपको एंटर कर देना है। इतना कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए नीचे की तरफ आपको इंटर सेंटर कोड दिखाई देगा, जो कि अगर आप भरना चाहे तो भर सकते हैं, अगर ना भरना चाहे तो कोई भी ज़बरदस्ती नहीं है, आप इसे छोड़ भी सकते हैं, तो छोड़ ही दीजिए। उसके बाद नीचे की तरफ आपको एड्रेस इंटर करने के लिए दिखाई देगा, तो आपको अपने एड्रेस को प्रोवाइड कर देना है। एंड इसके बाद नीचे की तरफ आप आएंगे तो यहाँ पर देखिए आपको दिखाई देगा सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म। एंड जैसे ही दोस्तों आप इस सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करते हैं, आपका यहाँ पर फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई हो जाने वाला है। एंड जैसे ही फॉर्म अप्लाई हो जाएगा दोस्तों, आप लोगों को यहाँ पर एक रिसिप्ट देखने के लिए मिल जाएगा। तो आपको उस रिसिप्ट में जो भी नंबर लिखा होगा उसको स्क्रीनशॉट के जरिए अपने मोबाइल फ़ोन में सेव कर लेना है। सेव कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए आप लोगों को एक और लिंक देखने के लिए मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। उस लिंक पर आप लोगों को सिंपली टैप कर देना है। उस लिंक पर आप टैप करेंगे तो यहाँ पर देखिए आ जाएगा enter your registered mobile number. जो भी नंबर आपने उसमें प्रोवाइड किया है वो नंबर आपको यहाँ पर इंटर करना है। यहाँ पर देखिए डेट ऑफ बर्थ में अपने डे मंथ ईयर उसी फॉर्मेट में सिलेक्ट करना है, सबमिट करना है। जिसके बाद आप यहाँ पर अपने स्टेटस को भी इजीली चेक कर सकते हैं कि आपका यहाँ पर डाउनलोड स्टेटस क्या चल रहा है, वो भी आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। एप्लीकेशन रिसिप्ट को डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ से जा कर के। अगर आपको अभी तक एप्लीकेशन रिसिप्ट नंबर वहाँ मिलता नहीं है, बहुत लोगों को नहीं मिलता है, हो सकता है आपको भी ना मिले, तो ऐसे यहाँ पर आप अपने रिसिप्ट को डाउनलोड कर सकते हैं इस लिंक की मदद से। दोस्तों कुछ इसी तरीके से आप यहाँ पर बिहार स्कॉलरशिप के लिए ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको कोई भी समस्या आई हो तो नीचे कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, हम आपकी पूरी मदद करने की कोशिश करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को एक लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा। ऐसी और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाइएगा। इसी के साथ मिलते हैं एक और नई मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।